सब्सक्राइब तू मन की साधना चैनल पर आपका स्वागत है। मैं हूँ साधना, मेरा आप सब को प्यार भड़ा रादे रादे। लिए एक मशीन चाहिए, मेरे पास लोहे की मशीन हाई। इसे पसेशन फलावर बनाखे और एक जकट बनाई थी. आज मैं वही फलावर आपको बनाना बताऊओंगी और यह गोटा। , आपने ओन के और धागे के बहुत सारे फ्लावर देखे होंगे। लेकिन आज मैं आपको गोटे का फ्लावर बनाना बताऊंगी, अब देखते हैं, वो कैसे बनता है। Friends, यह मशीन देखिए, ऐसे बंद हो जाती है, और ऐसे इसके यह तार निकल लाते हैं। इसी पर आप हम गोटे का फ्लावर बनाएंगे। सबसे पहले गोटे को यहां रखेंगे और इसके ग्लू लगा लेंगे। यह देखिए। ग्लू लगा लिया। एक तार मेंसे निकालके इसके सामने वाले तार में ही हमको ऐसे यंटा लगाके और लेके आना है। फिर यहां ग्लू लगाएंगे यह देखिए फिर इसके सामने वाले में ऐसे अंटा लगाके फिर जहां ग्लू लगाते जा रहे हैं उसी के उपर से इसको निकालेंगे फिर इसके सामने वाले में अंटा लगाके ऐसे मोड के और फिर जहां ग्लू लगाया है वहीं पर फिर इ साथ की साथ लगाना है नहीं तो ये बीच में फुल जाएगा ये देखिए ऐसे फिर इसके सामने वाले पर लपिटेंगे तार पर और फिर इस जगे से फिर इसके सामने वाले पर लपिटेंगे ऐसे फिर इस पर हमको ग्लू लगाना है ऐसे ये देखिए ऐसे अब इसके सामने वाले पर तार पर लपेट के फिर इसको सीधी फिर लेके आएंगे यहाँ फिर इसके सामने वाले पर लपेट आएंगे अभी मैं इसको पूरा करके आपको दिखाती हूँ पूरा फ्लावल मैंने तारों पर बना लिया है अब इसको हम यहाँ से कट कर देंगे थोड़ा बड़ा और यहां पर गुलू लगाकर यह देखिए और इसको भी थोड़ा सा हम फोल्ड कर लेगे खोटे को थोड़ा बड़ा काटा है हम ने बड़ा काटने के बाद इसको इसी के ऊपर चुपका देगे और फ्रेंड्स जब तक इसको नहीं निकालेगे तब तक यह सूप नहीं जाएगा नहीं तो यह सारा उधर जाएगा निकल जाएगा फ्रेंट्स देखिए यह सूख चुका है अब हम इसके तारों को अंदर कर देंगे यह देखिए यह अंदर हो गया अब यह सारे फूलों की पत्ति यह सारी फूल की पत्तियां से निकल लाएगी आराम से निकल लहीं क्योंकि पीछे ग्लू लगा हुआ यह खुलना जाए यह देखिए फ्रेंट्स यह हमारा फ्लावर तयार है यह देखिए और यह देखिए अब हमारा यह फ्लावर बिल्कुल तयार है फ्रेंट्स अगर आप चाहें तो इस पे मेरे पास कुछ मोती रखें हैं इनको मोतियों को भी इसके उपर थोड़ा लगा सकती है यह देखिए कैसे मैं लगा के दिखा देती हूं आपको यह एक हम बीच में लगाएंगी और यह हम साइड से लगा देंगे यह देखिए फ्रेंट्स यह देखिए इस तरीके से आप इसको डेकोरिट भी कर सकते हैं और अगर आप चाहें तो इनके साइड से भी यहां एक मोती लगा सकते हैं ज्यादा हैवी लुक हो जाएगा और अच्छा लगेगा यह आप अपने चॉइस के अदूसार कर सकते हैं आप उसी साब से इसको लगा सकते हैं फ्रेंट्स अब इसको हम सूखने देते हैं फ्रेंट्स अगर आप इन मोतियों को और मजबूत करना चाहते हैं तो आप सुई धागे से इनको टक कर लीजेगा सुई धागे से लगा लीजेगा और मजबूत हो जाएगा यह कहीं निकल कर सकते हैं और भी पर्स वगारा पर कर सकते हैं जहां आप चाहें वहां इसको लगा सकते हैं आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा हो तो आप मेरे वीडियो को लाइक शेयर और सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा राधे राधे